नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का electrical engineering in hindi में। आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे डीसी मशीन का मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। ये जो है पार्ट वन है। अगर आपको पार्ट टू चाहिए तो नीचे कमेंट में पार्ट टू लिखिएगा तो पार्ट टू भी इस वीडियो का आएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, पहला क्वेश्चन है, the armature of a DC machine is made up of laminated sheets. जो हमारा डीसी मशीन का आर्मेचर है उसको लैमिनेटेड सीट्स का क्यों बनाते हैं? तो आप लोगों ने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा पीई एडी करंट लॉस का, K into B M square F square T square. ऐसा कोई फॉर्मूला आपने पढ़ा होगा, ठीक है, एडी करंट लॉस का। यहाँ देखिए के इज इक्वल टू होता है, के इज इक्वल टू होता है पाई बाई सिक्स रो, ठीक है। यानी कहने का मतलब है जो हमारा एडी करंट लॉस है वो क्या है, रेजिस्टिविटी के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, मतलब कंडक्टिविटी के जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। इसका ये मतलब है कि जो भी जो है लैमिनेट करने का मतलब है पतले पतले सीट्स के रूप में क्यों बनाते हैं, क्योंकि मान लीजिए अगर सॉलिड में बना देंगे तो दिक्कत क्या है, उसकी कंडक्टिविटी बढ़ जाएगी, कंडक्टिविटी बढ़ जाएगी तो मतलब एडी करंट लॉस भी बढ़ जाएगा, ठीक है। और इसका लेमिनेशन का जो थिकनेस है, थिकनेस, थिकनेस है जो है वो बहुत कम रखा जाता है, ठीक है, point three M M to point four M M, ठीक है, इतना रखा जाता है। इस देखिए जो थिकनेस है टी स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है आपका एडी करंट लॉस। थिकनेस जितना भी कम होगा एडी करंट लॉस कम होगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और एक और बात ये है कि जो है आपने सुना होगा जो है, जो है सिलिकॉन कंटेंट मिलाते हैं, ठीक है, सिलिकॉन कंटेंट मिलाते हैं तो कि जो है सिलिकॉन मिलाने से क्या होता है, रेजिस्टिविटी बढ़ जाता है, तो एडी करंट लॉस जो है कम हो जाता है, ठीक है, ये भी बात ध्यान रखिएगा। तो इसका आंसर क्या होगा, बी वाला होगा, reduce eddy current loss. Eddy current loss को कम करने के लिए जो है लेमिनेट सीट्स का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो ये देखिए ये कुछ जो है ऐसा ऐसा जो है फिगर होता है, ये देखिए पतले पतले जो है जो है पतला पतला सीट के रूप में बनाया जाता है। ऐसा जो ऊपर दिख रहा है ना, ये ऐसे ही पूरा रहता है पतला पतला, ठीक है। उसको जो है इंसुलेटिंग मटेरियल के द्वारा जोड़ करके इस बना दिया जाता है, स्टैक्ड कर दिया जाता है, ठीक है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The number of parallel path in armature winding of a four pole wave connected machine having 22 coil sides is. तो देखिए यहाँ पे जो है आपसे पूछा है नंबर ऑफ पैरेलल पाथ, तो आपको पता होगा number of parallel path in wave winding वो कितना होता है, दो होता है। ये जो है 22 जो है कॉइल साइड दे करके आपको कंफ्यूज किया है, तो उससे कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। वेव वाइंडिंग में जो है क्या है, नंबर ऑफ पैरेलल पाथ हमेशा ही क्या होते हैं, दो होते हैं। इसका आंसर बी हो जाएगा। अब थोड़ा लैप वाइंडिंग और वेव वाइंडिंग में अंतर बता देते हैं। लैप वाइंडिंग और इधर वेव वाइंडिंग, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे lap winding is used for low voltage and high current, ठीक है, और wave winding is used for high voltage and low current, ठीक है, लो करंट के लिए। Number of parallel path A is equal to P, यानी नंबर ऑफ पोल्स के बराबर होता है लैप वाइंडिंग में, और वेव वाइंडिंग में जैसा कि हमने बताया है दो। नंबर ऑफ पैरेलल पाथ कितना होता है, दो होता है। लैप वाइंडिंग में इक्वलाइजर रिंग्स का यूज़ करते हैं, वेव वाइंडिंग में डमी कॉइल्स का यूज़ करते हैं। लैप वाइंडिंग को पैरेलल वाइंडिंग भी कहा जाता है और वेव वाइंडिंग को सीरीज वाइंडिंग भी कहा जाता है। तो इतना बात याद रखिएगा लैप वाइंडिंग और वेव वाइंडिंग से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A four pole 1200 RPM DC lap wound generator has 1520 conductors. If the flux per pole is 0.01 Weber, the EMF of generator is. तो EMF पूछा गया है, तो आपने पढ़ा होगा formula EG is equal to P phi Z N upon sixty A. अब टर्मिनोलॉजी बता देते हैं। P क्या है, नंबर ऑफ पोल्स है, फाई क्या है, फ्लक्स है पर पोल, Z क्या है, नंबर ऑफ कंडक्टर्स, N है स्पीड, और A है number of parallel path. Because it is lap wound, lap winding प्रयोग किया गया, तो नंबर ऑफ पैरेलल पाथ क्या हो जाएगा, A is equal to P, ठीक है। तो यहाँ से P रख दीजिए, P phi Z N upon sixty, A की जगह पी, तो पी पी गेट कैंसिल। तो ध्यान रखिएगा कभी-कभी लैप वाइंडिंग में जो है नंबर ऑफ पोल्स नहीं देगा तो कंफ्यूज मत होइएगा, तब भी जो है ईएमएफ निकाला जा सकता है, ठीक है, क्योंकि नंबर ऑफ पैरेलल पोल जो हैं वो कट जाएंगे, क्योंकि नंबर ऑफ पैरेलल पाथ के बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो phi Z N by sixty, यहाँ से देखिएगा, यहाँ से आप फाई दे रखा है कितना, आपको फाई दे रखा है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, जेड पंद्रह सौ बीस, स्पीड बारह सौ और ये सिक्सटी, तो ये दो बार में कट जाएगा, बीस हो जाएगा यहाँ। और यहाँ देखिए, यहाँ से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पॉइंट टू हो जाएगा, ये जो है एक, एक जीरो कर देंगे तो यहाँ ये दो हो जाएगा, एक सौ यानी two into one fifty two यानी तीन सौ चार वोल्ट आपका आंसर आ जाएगा। बी वाला सही है, ठीक है। ध्यान क्या रखना है, लैप वाइंडिंग दे देगा कभी-कभी तो उसमें पोल जो है नहीं भी देगा तब भी जो है ईएमएफ निकाल सकते हैं, क्योंकि नंबर ऑफ पैरेलल पाथ जो है लैप वाइंडिंग में क्या होता है, पोल के बराबर होता है, तो ये तो कट जाएगा, तो यही आएगा अल्टीमेटली, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। An electric motor may give noise due to, यानी इलेक्ट्रिक मोटर आवाज़ क्यों करता है, magnetic effect, defective bearings, cooling air, all of the above, ठीक है। तो इसका आंसर है all of the above. Magnetic effect, bearing में डिफेक्ट हो सकता है इसकी वजह से, कूलिंग प्रॉपर नहीं होगा तो भी हो सकता है नॉइज हो, ठीक है। तो इसका आंसर डी होगा। नेक्स्ट देखते हैं, देखिएगा ये बढ़िया क्वेश्चन है। The condition for a maximum power output from DC motor is, ठीक है। तो देखिए ये, ये कंडीशन क्या होगा, तो पावर क्या होता है डीसी मोटर में, P M is equal to जो है ये होता है ई बी इंटू आई ए, ये पावर होता है। और आपको पता होगा डीसी मोटर के लिए, ठीक है, for DC motor V is equal to E B plus I A R A, ठीक है। यहाँ ई बी के जगह रख जो है रख दीजिए क्या, यहाँ ई बी के जगह इस वाले में रख सकते हैं V minus I A R A, तो V minus I A R A into I A, यहाँ से हो जाएगा V into आई ए और यहाँ होगा I A square into R A, यहाँ आ गया। अब इसको क्या है, आर्मेचर मैक्सिमम पावर हमको निकालना है, तो इसको जो है क्या कर सकते हैं, इसको जो है आर्मेचर करंट के विद रिस्पेक्ट में क्या करें, डिफ्रेंशिएट कर देंगे, ठीक है। तो ये जो है डिफ्रेंशिएट करके ज़ीरो कर देंगे तो मैक्सिमम पावर निकल जाएगा, ठीक है, मैक्सिमम पावर का कंडीशन। तो चलिए करते हैं। तो यहाँ क्या है, डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो आई ए के रिस्पेक्ट में तो वी बचेगा, यहाँ से देखिए, और two I A into R A is equal to zero, ठीक है। यहाँ से क्या है, V is equal to two I A R A. तो यहाँ से देखिए आई ए आर ए की वैल्यू क्या है, आई ए आर ए की वैल्यू लिख सकते हैं V is equal to, या वी की वैल्यू लिख दीजिए, वी की नहीं आई ए आर ए की वैल्यू लिख दीजिए, V two I A R A की value V minus E B. तो यहाँ से देखिए V is equal to, V is equal to two V minus two E B, ठीक है, माइनस टू ई बी। यहाँ से देखिए ये जो है वी इधर भेज देंगे तो V is equal to two E B हो जाएगा, यानी E B is equal to, E B is equal to V by two, ठीक है। तो यही आंसर हो जाएगा, E B is equal to V by two. तो इतना राम कहानी लिखने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है, आप डायरेक्ट याद रखिएगा। मैक्सिमम पावर के कंडीशन में क्या होगा, back E M F, back E M F, ठीक है, back E M F is equal to half supply voltage, ठीक है, हाफ सप्लाई वोल्टेज, ठीक है, ये इतना ध्यान रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A 220 volt shunt motor develops a torque of 60 Newton meter at armature current of 10 ampere. The torque developed when the armature current is 20 ampere. Shunt motor है तो आपको पता होगा शंट मोटर के लिए टॉर्क क्या होता है, torque is directly proportional to I A. किसके लिए, शंट मोटर के लिए होता है, इतना पता होगा। तो यहीं से आप देख लीजिए जो है करंट क्या किया गया है, current is just double, armature current को दो गुना कर दिया गया है तो टॉर्क भी क्या हो जाएगा, दो गुना हो जाएगा, तो जस्ट क्या हो जाएगा 120, इसका आंसर हो जाएगा। ध्यान रखिएगा यहीं जो है, चलिए यही सीरीज होता, सीरीज मोटर की बात की होती तो क्या करते, तो सीरीज मोटर में टॉर्क क्या होता है, टॉर्क जो है आइए आर्मेचर करंट के स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो यहाँ जब करंट डबल होगा तो जो टॉर्क होगा ये चार गुना हो जाएगा, तो यानी ये वाला आंसर हो जाता, ठीक है। तो इतना बात ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, The torque developed in DC series motor in unsaturated magnetic circuit condition is. तो डीसी सीरीज मोटर में क्या होता है, टॉर्क जो होता है वो आर्मेचर करंट के स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। ये होता है आपका डीसी सीरीज मोटर के केस में, और वो भी कब, अनसैचुरेटेड के कंडीशन में, ठीक है, अनसैचुरेटेड, ठीक है। और यहाँ देखिए, यहाँ जो है क्वेश्चन को जो है थोड़ा सा जो है घुमा दिया है। आपको पता होगा डीसी सीरीज मोटर में जो है लोड करंट होता है, वही आपका फील्ड करंट होता है, वही आपका आर्मेचर करंट होता है, ठीक है। तो यहाँ लोड करंट के रूप में दे दिया है, तो लोड करंट का स्क्वायर हो जाएगा directly proportional to the square of load current, क्योंकि load current, armature current, field current, ठीक है, सभी जो है क्या होते हैं सीरीज मोटर के लिए बराबर होते हैं, ठीक है। यहाँ ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन में अनसैचुरेटेड नहीं बोला रहता, केवल इतना ही रहता तो कैसे करते, तो भी जो है अनसैचुरेटेड ही मान लेते, ठीक है। जब तक वो सैचुरेटेड कंडीशन बोलेगा नहीं तब तक सैचुरेटेड नहीं मानेंगे, अनसैचुरेटेड ही मानेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The type of DC generator used for arc welding should be. तो आर्क वेल्डिंग के लिए कौन सा डीसी जनरेटर यूज़ किया जाता है? तो ध्यान रखिएगा, आर्क वेल्डिंग के लिए डिफरेंशियली कंपाउंडेड जनरेटर यूज़ किया जाता है। आपसे पूछेंगे डिफरेंशियली कंपाउंडेड जनरेटर ही क्यों यूज़ किया जाता है, तो ध्यान रखिएगा ये जो है डिफरेंशियली कंपाउंडेड जनरेटर जो है शॉर्ट सर्किट से डैमेज नहीं होता है, ठीक है, is not damaged by short circuit. Short circuit से डैमेज नहीं होता है जो है डिफरेंशियली कंपाउंडेड जनरेटर, इसीलिए आर्क वेल्डिंग में इसका यूज करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, अब ये देख लीजिए, the following figure characteristics of DC generator match the source load characteristics with the type of generator, ठीक है। अलग-अलग जनरेटर का दे रखा है और हमको लोड कैरेक्टरिस्टिक्स इसको बताना है, ठीक है। ऑप्शन जो है दूसरे स्लाइड में है, ठीक है, ऑप्शन कुछ इस तरह है। अब देखिएगा इसको कैसे करेंगे, तो कुछ थोड़ा सा बेसिक बता देते हैं। एक होता है इंटरनल कैरेक्टर इंटरनल कैरेक्टरिस्टिक्स जो होता है ईजी और आईए के बीच में जो ग्राफ होता है वो इंटरनल कैरेक्टरिस्टिक्स होता है। एक्सटर्नल कैरेक्टरिस्टिक्स, एक्सटर्नल कैरेक्टरिस्टिक्स जो है एक्सटर्नल कैरेक्टरिस्टिक्स होता है वी और टर्मिनल वोल्टेज और लोड करंट के बीच में होता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो ये जो दे रखा है ये आपका क्या दे रखा है, एक्सटर्नल कैरेक्टरिस्टिक्स। एक्सटर्नल कैरेक्टरिस्टिक्स को लोड कैरेक्टरिस्टिक्स भी बोला जाता है, ध्यान रखेंगे। एक्सटर्नल कैरेक्टरिस्टिक्स को लोड कैरेक्टरिस्टिक्स भी बोला जाता है। अब देखिएगा ये जो है मान लीजिए ये टर्मिनल वोल्टेज है और ये जो है लोड करंट है, ठीक है। अब इसका ग्राफ कैसा होता है ध्यान रखेंगे। ये मान लीजिए आपका वी रेटेड है, रेटेड टर्मिनल वोल्टेज है, यहाँ मान लीजिए रेटेड लोड करंट है, ठीक है। तो ये देख देखिएगा ओवरलोड के लिए कैसा होगा, तो देखिएगा ओवरलोड के लिए कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स ऐसा होगा ओवरलोड के लिए, और जो है फ्लैट के लिए ऐसा होगा, ओवर के लिए कुछ ऐसा होगा, फ्लैट के लिए कुछ ऐसा होगा, ठीक है, अंडर के लिए कुछ ऐसा होगा, ठीक है, और ये वाला शंट के लिए होगा, और इस तरह का जो है ये डिफरेंशियल के लिए होगा, ठीक है। तो अब देख लीजिए कौन सा जो है कैरेक्टरिस्टिक्स मैच करेगा इससे, तो ध्यान रखेंगे ये जो है पहला वाला ओवर हो गया, दूसरा वाला जो है फ्लैट हो गया, और तीसरा वाला जो है शंट वाला हो गया, और चौथा जो है डिफरेंशियल हो गया। तो यानी पी वाला जो है ये जो है पी के लिए क्या है, ये शंट वाला जो है दे रखा है तीसरा, और जो है फ्लैट वाला कौन सा है, फ्लैट वाला है आपका जो है दूसरा, और जो है और आर वाला यानी ओवर वाला, ओवर वाला पहला है, और ये है डिफरेंशियल चौथा, डिफरेंशियल क्या है चौथा, यानी जो है तीसरा दूसरा पहला चौथा, तीसरा दूसरा पहला चौथा, यानी सी वाला ऑप्शन जो है सही हो जाएगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
A 36 slot 4 pole DC machine has a simplex lap winding with two conductors per slot. The back pitch and front pitch adopted could be respectively. तो देखिएगा ये बढ़िया क्वेश्चन है। तो यहाँ ऐसे जो है बैक पिच फ्रंट पिच निकालना है। तो सबसे पहले नंबर ऑफ कंडक्टर्स निकालते हैं, Z is equal to S C, number of slot कितना है 36 और नंबर ऑफ जो है कंडक्टर्स पर स्लॉट दो दे रखा है, दो रख लेते हैं 72। पोल पिच निकालते हैं, pole pitch is equal to Z by P यानी बहत्तर बाई फोर, ये कितना आ गया 18। पोल पिच हमारा 18 आ गया। तो देखिएगा इसमें जो है जब हम चूँकि जो बैक पिच और फ्रंट पिच होता है ये ऑड होता है, तो चलिए एक इसमें जोड़ देते हैं और एक जो है इसमें घटा देते हैं, ठीक है। और आपको पता होगा प्रोग्रेसिव वाइंडिंग हम लेके चल रहे हैं, चलिए प्रोग्रेसिव वाइंडिंग, ठीक है, प्रोग्रेसिव वाइंडिंग मतलब बैक पिच जो है वो ज़्यादा होगा और इस दोनों का अंतर कितना होगा, वो होगा आपका अंतर होगा दो का, तो फ्रंट पिच 17 हो जाएगा और यहाँ जो है 15 हो जाएगा। अब इन दोनों को जोड़िए, जोड़ के जो है दो से डिवाइड कर देंगे तो कितना आ जाएगा, यानी एवरेज पिच, एवरेज पिच जो है back pitch plus front pitch divided by divided by two, तो ये, ये छत्तीस बटे दो, ये अट्ठारह आ जा रहा है और ये जो है अट्ठारह नहीं आएगा, ठीक है। तो अब देखिए पोल पिच और जो एवरेज पिच है ये बराबर होता है, ठीक है, लगभग बराबर होता है, इसलिए ये वाला जो कॉन्फ़िगरेशन है ये हमारा सही हो जाएगा, ठीक है, ये जो है सही हो जाएगा, इस वजह से 19 और 17 यानी बी वाला जो है ये हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The speed torque characteristics of a series motor is, तो देखिएगा स्पीड क्या होता है, speed is equal to E B by phi, चूँकि यहाँ जो है सीरीज मोटर की बात हो रही है तो फाई क्या हो जाएगा आई ए, और टॉर्क जो है टॉर्क आई ए स्क्वायर होता है, डायरेक्ट मैंने लिख दिया। तो यहाँ से देखिए, यहाँ से देखिए एन ई बी बाई, यहाँ पे जो है आई ए की जगह क्या लिख सकते हैं, अंडर रूट लिख सकते हैं यहाँ से। तो यहाँ जो है आई ए की जगह लिख देते हैं अंडर रूट टी। तो अब ग्राफ बनाएंगे तो क्या होगा, स्पीड मान लीजिए इधर है स्पीड एन और इधर आपका टी हो गया, यानी टॉर्क हो गया। तो जब टॉर्क ज़ीरो रहेगा, ये नो लोड कंडीशन में लगभग टॉर्क बहुत कम रहेगा, तो उस समय टॉर्क बहुत कम रहेगा तो स्पीड क्या रहेगा, बहुत ज़्यादा, डेंजरसली हाई, जैसा कि सीरीज मोटर में होता ही है, आपको पता होगा। तो इस तरह का कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स आपको मिलेगा। तो ये जो कैरेक्टरिस्टिक है ये कैसा है, ये हाइपरबोला, ठीक है, इस कैरेक्टरिस्टिक्स कैसा है, हाइपरबोला। तो इसका आंसर जो है डी वाला हो जाएगा, हाइपरबोला। नेक्स्ट देखते हैं, in DC series generator if variable loss is equal to constant loss then the efficiency is, ठीक है, तो क्या होगा, एफिशिएंसी मैक्सिमम होगा। तो ध्यान रखिएगा किसी भी रोटेटिंग मशीन में, किसी भी रोटेटिंग मशीन में वेरिएबल लॉस अगर बराबर हो जाते हैं कांस्टेंट लॉस के, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इफिशियंसी क्या है, मैक्सिमम होगी। ये सभी के लिए जो है वैलिड है, ऐसा नहीं है कि ये जो है सिर्फ जनरेटर के लिए है, सबके लिए वेरिएबल है, किसी भी रोटेटिंग मशीन के लिए, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, the initial flux in DC generator is provided by, तो जो इनिशियल फ्लक्स है वो कैसे प्रोवाइड किया जाता है, तो ध्यान रखिएगा डीसी फील्ड पोल्स होता है ना, फील्ड पोल्स में क्या होता है, रेसिडुअल मैग्नेटिज्म होता है, ठीक है। रेसिडुअल मैग्नेटिज्म क्या होता है, रेसिडुअल मैग्नेटिज्म है क्या कि आपको पता होगा कि जो फील्ड पोल्स होते हैं उसमें क्या है, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स के बनाए जाते हैं और उसमें क्या है, एक रिटर्नटिविटी की प्रॉपर्टी होती है। रिटर्नटिविटी, रिटर्नटिविटी क्या है, प्रॉपर्टी होता है। मतलब फील्ड करंट जो है, फील्ड करंट ज़ीरो भी हो जाएगा ना तो कुछ ना कुछ जो है मैग्नेटिज्म रहेगा फील्ड पोल्स में, वही क्या कहलाता है, रेसिडुअल मैग्नेटिज्म कहलाता है। और जो है ये जनरली जो है फाइव टू टेन परसेंट होता है, ठीक है, टेन परसेंट होता है किसका, रेटेड फ्लक्स का, रेटेड फ्लक्स का, ठीक है, रेटेड फ्लक्स का, ठीक है।
Next, for the operation of milling machine the following motor is used. ठीक है, तो देखिए मिलिंग के लिए क्या चाहिए होता है, मिलिंग के लिए जो है कांस्टेंट स्पीड चाहिए होता है। ठीक है, कांस्टेंट स्पीड चाहिए होता है, और कांस्टेंट स्पीड कौन सा मोटर देगा, डीसी शंट मोटर। इसका स्पीड जो है कांस्टेंट होता है लगभग। तो मिलिंग के लिए सबसे जो है बढ़िया कौन है, डीसी सीरीज मोटर। तो आपको सी डीसी शंट मोटर, ठीक है। और डीसी जो है सीरीज मोटर कहाँ यूज करते हैं, जहाँ हमें हाई स्टार्टिंग टार्क की आवश्यकता होती है, जहाँ हाई स्टार्टिंग टार्क की आवश्यकता होती है, जैसे इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन, ठीक है, इलेक्ट्रिक ट्रैक्शन। और जो है मिलिंग के लिए जो है स्क्वेरल केज इंडक्शन मोटर का भी यूज कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा। तो मिलिंग के लिए, और जो डीसी शंट मोटर का जो स्टार्टिंग टॉर्क होता है लो स्टार्टिंग टॉर्क होता है, लो स्टार्टिंग टॉर्क होता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपका कोई सवाल और सुझाव हो तो नीचे कमेंट कीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।